देश के बारे में बताया जाते हैं, हम लोग स्कूल तो जाते हैं, लेकिन स्कूल में हम लोग गालिया सीखते हैं, स्कूल में मेरे दोस्त भी गालिया देते हैं, लेकिन हम लोग मज़िद आते हैं, वहापे सीखते हैं कि हमें गाली नहीं देना चीए, क्या करना चीए, क्या सब्सक्राइब करा इसके अलावा एक्स्ट्रा एक्टिविटी जो जैसे स्पोर्ट हो गया उसमें भी हम सपोर्ट करते हैं 2016 में जब मदर्सा हमारा काइम हुआ उसी वक्त में आया यहां पर उसक्त हमारे पास सिब 30 बच्चे थे तो उसके बाद में मेहनत किया और हमारे जो हमारे जो जुमला कमेटी थी आईडिएफ की उस वक्त वजूद में नहीं आई थी बाद में 2017 में हम लोगों ने फिक्र किया और मेहनत किया तो हम बच्चों को में बच्चों पर मेहनत किया और गार्जियन पर मेहनत किया तो आलहम कि स्वागत महारश्ट्रबंदू में आप सभी का मैं हूं अभीशेग और आज मैं आप लोग को बताने वाला गंतन्त्र दिवस के दिन आप सभी को सबसे पहले तो महारश्ट्रबंदू के पूरे टीम के तरफ से हैपी रीपब्लिक दे और आज मैं बता दो तो मेरे पीछे लगभग आप लोग देखिए 140-150 के आसपास बच्चे जो जुड़े है वो एक फाउंडेशन से जुड़े है और वो फाउंडेशन का नाम है IDF फाउंडेशन और इस फाउंडेशन से जुड़कर बच्चे स्कूल तो जाते हैं पर स्कूल के साथ में कुछ एक्स्ट्रा क्रिकूलर एक्टिविटीज में IDF फाउंडेशन इन्हें help करता है कहीं ना कहीं हमें यह पता चला कि IDF फाउंडेशन हर एक बच्चों को कही ना कहीं जो फाइनेशली इशू होता है उनको भी स्कूल में हेल्प करता है और उसी के साथ में इन्हें एक अच्छा तालीम देने के लिए हेल्प करता है तो सबसे पहले पूछेंगे हम आप लोग देखिए जरा आपका नाम बताएंग स्कूल जाने के बाद में आज यहां पर रिपब्लिक देखे दिन आये हो आप तो यह किस लिए हो सबसे पहले जो हम लोगा आई एडिए फाउंडेशन है वह हम लोग को पड़ा इसलामी तालीम के साथ बहुत सारी चीजे भी सिखा रहा है तो इसी के लिए हम लोग को इंडिपेंडेंस डे में भी बुलाया जाता है वैसे रिपब्लिक दे में भी बुलाया गया है और हम लोग को बताया जाता है हमारे मस्जिद में कि यह देश के बारे में देश के बारे में बताया जाता है हम लोग स्कूल तो जाते हैं लेकिन स्कूल में हम लोग गालिय सिखाते कि हमारे पास दिनियात China में हमें 12 सिखाई जाती कि जीने का तरीका कैसे जीते हैं वो सब सिखाए गलत सिखाया जाता है अब लोग इस अबसे पहले बफानेशन जो है वो कहीं न कई बच्चों को आने वाले दिनों में उनके भविश्य के लिए कुछ अच्छा सिखाने का और जो वाल्यू प्रोवाइड ये जो कर रहे हैं बच्चों के लिए उनका इससे थौट प्रोसेस चेंज होता है आप सभी को बताईए तो थोड़ा पीछे जाईए बच्चे इतने हैं कि यहां पर जगा नहीं है खड़े रहने के लिए पर सबसे पहले आपको यह बता दूब कि आप लोग देखिए पीछे साइड यह जो बच्चे जुड़े है यह कोई जबरदस्ती लाया नहीं गया है यह खुद आये है मुझे यह बताईए आपका नाम क्या है मेरा नाम ऐसान अंसारी कौन से स्कूल में हो केंद्र विद्धाले नंबर तो कौन से स्टैंडर्ड में हो एलेवेंध में मुझे यह बताओ आज डेके दिन आप यहां पर आये हो लाइग वास्टिंग भी करने वाले हो तो इतने सारे बच्चे है थोड़ा कुछ बताएंगे कि कैसे इतने बच्च बच्चे जुड़े हैं क्योंकि हमारे आई डीएफ जो हम लोगा फाउंडेशन वाहां पर अच्छी बाते सिखाया जाती है दुनिया के बारे में भी सिखाया जाती है जैसे आप देख सकते हैं आप इतने बच्चे लोग पब्लिक डेव में भी आते हैं और इंडिपेंड और यह बताईए आपको आज यहां पर यहां पर जंडा फैराया जाएगा और उसके बाद यहां पर प्रास डिस्ट्रिबिशन भी किया जाएगा गिफ्ट्स मिलेंगे और फिर उसके बाद घर चले जाएंगे सब बच्चे लोग और आप लोग तो कैसे जुड़ते हो कब जुड़ते हो स्कूल जाने के बाद में कहां पर जाते हो क्या करते हो स्कूल जाने के बाद फिर आते हम लोग स्कूल से उसके बाद सबका अलग अलग बैच रहते हैं आप सभी को बता दें बच्चों से तो हमने बात करी लिया पर आप सभी को ब यहां पर है सबसे पहले तो मुझे बताइए कि हमें नहीं पता था कि आइडिया फाउंडेशन है हमारे इलाके में आज पता चल रहा है कि एक फाउंडेशन है जो बच्चों को ऐसे शिक्षा भी दे रही है जो स्कूल के अलावा भी वो लोग अपनी जिंदगी में कैसे चले तो मुझे बताइए कब से स्टार्ट किया गया कैसे ख्याल आया इसका हमने आइडिया फाउंडेशन 2017 में स्टार्ट किया आज तक रीबन आइडिया फाउंडेशन को पांच साल हो गए सुरू में हम कुछ दोस्तों ने यह सोचा कि इस फाउंडेशन से हमारे इलाके में जो बच्चे हैं वो दुनिया की तालिम तो ले रहे और उनके अंदर जो इस्लाम ने तालिम दी है कि दुनिया के अंदर अमन और शांती कैसे रहे ना कि अपने माबाप की खिद्मत कैसे क और उसके अलावा दुनिया की भी एजूकेशन हासिल करना बहुत जरूरी है इसी को मद्दे नजर रखते हुए हमने इस फाउंडेशन से जो हमारा अल्रेडी मक्तब चल रहा था मदर्सा बुस्तान उलूम ट्रस्ट के अंदर तो हमने इसका मेनेजमेंट आइडिया इ 사हन देना यह स्टार्ट किया हमने उसके अलावा बच्चों को जैसा इस स्कूल में एडमिशन के अधिवार से अकुर्प में हम हमयल करते हैं इनका अन्यृब करते हैं हमारा ट्रस्याइड अबात आपका पहले बात महारा रख बंदूー स्वागत है बच्चों से बात करकर अच्छा लगा हमें आप मुझे यह बताईए कि यह बच्चे को बच्चों को जो आप सिक्षा दे रहे हो यह अपने जिंदगी के लिए अपने किस तरह से अपना पड़ाओ रहे कि अपने जिंदगी को लेकर उसके बारे में दे रहे हैं यह सिर्फ तालीम या जो कहते हैं कि मुसलिम में जो रिलिजिस में जो सिखाया जाता है वही सिखारे हो जी ने देखे 2016 में जब मदरसा हमारा कायम हुआ उसी वक्त में आया यहां पर उस वक्त हमारे पास 30 बच्चे थे तो उसके बाद में मेहनत किया और हमारे जो जुमला कमेटी थी आईडियाफ की उस वक्त वजूद में नहीं आई थी बाद में 2017 में हम लोगोंने फिक्र किया और मेहनत किया तो हम बच्चों पर मेहनत किया और गार्जेन पर मेहनत किया तो आलहम्दो जल्श हमारे पास उतने बच्चे हुए और आईडियाफ का मतलब जो वजुद में आना इसके शक्ल जो बनाना यह हुआ कि तमाम ऐसे इस एस इलाके के अंदर जो अनाद बच्चे हैं जिसके वालेद हैं नहीं हैं या हैं तो किसी वज़ा से पढ़ाया नहीं पाते हैं उनके फीज्र को हमने माफ किया और उनसे मुलागात करके इस पुरण Sr. कारिया राजा मैं वो दीनी तालीम के साथ साथ दुनियाभी तालीम भी हासिल करते हैं और जुरूरी है कि जिन्दकी के आखिरी मरहले में दीनी हमारा काम आएगा इसके वज़े से हम आज मेहनत करते हैं कि आने वाले दिनों में क्या है आपका कि कितने बच्चे और इस फांडेशन से जुड़ने चाहिए बिलकुल हमारी जो आप सवाल करने हैं कि मैं कोशित करता हूं कि पूरे हमारे चेत्र के सारे बच्चे हमारे पास मदर्सीम आये और हम 500-600 बच्चे तक हम उसको अपने पास रखें और हम उनको तालीम हासिल दें और अच्छी तालीम कोशिस करेंगे और इंशालला मौलिम बढ़ानी कोशिस भी करेंगे आके जानकारी आप लोगों को देने का प्रयास किये मूर्तिनगर के पार्ट त्री इलाके के अंदर आई डिए फांडेशन चल रहा है बच्चों अपने जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए प्रयास तो करी रहे हैं बच्चे पर उसके अलावा भी कुछ समय आई डिए फांडेशन के साथ जुड़ कर ये बच्चों को अच्छा सिक्षा प्रोवाइड करने में सायता कर रहे हैं तो बने रही है महारश्ट्रा बंदु मैं मैं हूँ अभीशेक ऐसे ही जानकरी तो देते रहूंगा पर आज रिपब्लिक डे के दिन ये जो बच्चे है इस समय जुड़े हैं आप इनका जो भी कारेक्रम होगा वो वीडियो के चलते देखी लीजे कर दो